Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे यूएस और यूएस के जो अलाइज है, यूएस के जो जंटू बंटूज है, सबको पैनिक हो गया। अब पैनिक किस बात का? पैनिक इस बात का कि Iran के पास हो सकता है कि न्यूक्लियर बॉम्ब या फिर न्यूक्लियर बॉम्ब बनने का जो टेक्नोलॉजी है वो आ गया। तो इसको लेके यूएस काफ़ी परेशान है। अगर Iran के पास ऐसा कुछ आ गया है तो हो सकता है कि इमरजेंसी में Iran ये जो बॉम्ब है इसको अगेंस्ट यूएस या फिर यूएस के जो अलाइज है उन पे ये यूज़ कर सकता है, जिससे आगे जाके एक मैसाकर क्रिएट होगा। तो इसकी वजह से ये जो कंट्रीज़ है यूएस, UK, इसराइल, इन लोगों में एक बहुत ज़्यादा पैनिक चल रहा है। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि अगर Iran को ये टेक्नोलॉजी मिला है या फिर Iran के पास आज के डेट में अगर न्यूक्लियर बॉम्ब है तो किसने Iran को ये सप्लाई किया है या फिर कौन ये टेक्नोलॉजी शेयर किया है Iran को। तो अगर देखा जाए प्रेजेंटली जो वेस्टर्न मीडिया है उन लोगों का कहना है कि ये जो टेक्नोलॉजी है ये पुतिन ने दिया है, मतलब Russia के तरफ से Iran को दिया, दिया गया है। तो इसके पीछे बहुत सारा रीज़न है। जो पहला रीज़न है, Russia नहीं चाहता है कि Russia के जो दुश्मन है फॉर एग्जांपल यूक्रेन, उनको कोई भी और कंट्री सपोर्ट करे। और प्रेजेंटली हम लोग देख रहे हैं जब से ये वार स्टार्ट हुआ है, यूएस और यूएस के जो अलाइज है वो हमेशा से ये कंप्लीट जो सपोर्ट है उनका Russia के अगेंस्ट में यूक्रेन को किया जा रहा है। एक और रीज़न है कि Russia को दिखाना है कि मैं कितना पावरफुल हूँ। जो टेक्निक आप हम पे अप्लाई कर रहे हैं आज के डेट में, अगर वही टेक्निक हम आप पे अप्लाई करें तो आपका क्या होगा। फॉर एग्जांपल आज के डेट में जैसे Russia के जो दुश्मन है उन लोगों को different type of weapons, different type of ammunition से यूएस हेल्प कर रहा है। ऑन द अदर साइड जो यूएस के दुश्मन है जैसे कि Iran, अगर Iran के पास वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी शेयर किया है या फिर कोई न्यूक्लियर बॉम्ब भी दिया है तो तब जाके यूएस का क्या हालात होगा वही Russia को देखना था। और प्रेजेंटली वही सिचुएशन चल रहा है। Presently as per the western media इधर Iran के पास ये टेक्नोलॉजी आ गया है, मतलब जो न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने का technology. On the other side अगर नहीं आया है तो Iran के पास ये बॉम्ब आ गया है, मतलब न्यूक्लियर बॉम्ब, जो वो आगे जाके किसी भी कंट्री के, मतलब जो Iran के एनिमीज हैं उन लोगों के ऊपर ये यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि हम लोगों को पता है Geopolitics में अगर हम लोग देखें कुछ भी फ्री नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं कि आपको फ्री में कुछ मिल रहा है तो बाद में जाके आपका जो कंट्री है उसको एक भारी कीमत चुकाना पड़ता है। तो नो डाउट Russia ने जब ये टेक्नोलॉजी या फिर ये बॉम्ब Iran को दिया होगा वो भी फ्री में नहीं, Russia को कुछ ना कुछ बेनिफिट तो मिला होगा। तो एग्जैक्टली वो बेनिफिट क्या है? कुछ दिन पहले जी सेवन के जो फॉरेन मिनिस्टर है वो Iran को कंडेम किया था for supplying Russia ballistic missile और जो कामाकाजी ड्रोन है वो। तो इससे हम लोग को एक चीज़ पता चलता है कि भाई Russia को कुछ बेनिफिट मिला है। अब क्यों मिला है वो अलग बात है। ऑन द अदर साइड ये सब देखने के बाद आप पूछ ही सकते हैं कि भैया Russia को कोई वेपन सप्लाई कर रहा है, ये थोड़ा सा सुनने में अजीब लग रहा है क्योंकि Russia तो खुद ही हब है।
कोई भी वेपन ले लो, कोई भी मिसाइल ले लो, कोई भी बंदूक ले लो, कोई भी टैंक ले लो, सब कुछ तो Russia अपने तरफ से ही मैन्युफैक्चर करता है और दुनिया भर में वो बेचता फिरता है, फिर उसको क्या ज़रूरत है। तो अगर देखा जाए इसका आंसर हम लोगों को जी सेवन के जो फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने खुद ने बता दिया, क्योंकि उनका कहना था Iran ने जो मिसाइल सप्लाई किया था Russia को वो काफ़ी चीप क्वालिटी के है। On the other side Russia को अचानक से क्या हुआ ये चीप क्वालिटी का मिसाइल का ज़रूरत, इसके पीछे भी रीज़न है, रीज़न है यूएस। हम लोग देखे हैं कि यूएस अपने तरफ से जितना भी सपोर्ट हो सकता है वो लोग अपने तरफ से वो यूक्रेन को सपोर्ट किया है, साथ ही साथ जो यूएस के अलाइज है वो लोग भी अपने तरफ से सपोर्ट किया है। और इसी सपोर्ट के अंदर यूक्रेन को एयर डिफेंस सिस्टम भी प्रोवाइड किया गया है। Different type of air defence system Ukraine को प्रोवाइड किया गया है कि आगे जाके वो लोग अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाए जब भी Russia उन लोगों को अटैक करे। फॉर एग्जांपल हम लोग अगर पैट्रियट डिफेंस सिस्टम देखें तो वो भी अभी यूक्रेन को मिला है और यूक्रेन के जो मिलिट्री है वो अपने आप को एग्जैक्टली कैसे ये यूज़ करते हैं उसके साथ ये यूज टू हो रहा है। On the other side Russia अपने तरफ से डिफरेंट टाइम में डिफरेंट मिसाइल यूज़ कर रहे हैं, जिससे वो लोग कंफ्यूज हो गए कि भाई Russia कब अटैक करेगा, कौन सा डिफेंस सिस्टम हम लोग को यूज़ करना है, कैसे वो यूज़ करना है। वो लोग अपना जब प्लानिंग कर रहे हैं उसी बीच में Russia डिफरेंट जो प्लेसेस है यूक्रेन में उसमें अटैक कर देता है। ऐसा नहीं कि Russia हमेशा सक्सेसफुल हो रहा है, कभी-कभी ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है ये कुछ मिसाइल्स को ऑब्वियसली इंटरसेप्ट कर रहे हैं। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Russia ने ये जो सस्ता मिसाइल खरीदा है इसके पीछे एक ही रीज़न है, वो है यूक्रेन का ये जो डिफेंस सिस्टम यूक्रेन इंस्टॉल किया है। हो सकता है कि Russia अपने तरफ से ये Iran से जो मिसाइल लिया है उसको सिर्फ यूज़ कर रहा है कि ये जो एयर डिफेंस सिस्टम जितना भी है यूक्रेन के पास उनका जो बैटरी है उसको ख़त्म करने के लिए। जब ये एयर डिफेंस सिस्टम का बैटरी ख़त्म हो जाएगा तब Russia अपना जो मिसाइल्स है वो यूज़ करेगा और टारगेट को जो है वो डिस्ट्रॉय करेगा। तो इसके लिए Russia ने ये सारा जो सस्ता में मिसाइल है ये लिया है Iran के साथ। ऑन द अदर साइड इसके अगेंस्ट में हो सकता है कि Russia इधर Iran के साथ कोई एग्रीमेंट किया है, कोई सीक्रेट एग्रीमेंट, जिससे Russia और Iran दोनों मिलके Iran के लिए आगे जाके न्यूक्लियर बॉम्ब डेवलप करेगा या फिर कर चुका है। ऑन द अदर साइड ये भी हो सकता है कि Russia ने अपने तरफ से दो या तीन न्यूक्लियर बॉम्ब जो है वो Iran को दिया है कि भाई ये लो तुम ये यूज़ करो, इन रिटर्न तुम हम लोग को ये ये सब प्रोवाइड करो। तो एग्जैक्ट क्या डील हुआ ये कम्प्लीटली सीक्रेट है, फिर भी हम लोग अजम्पशंस लगा सकते हैं और हम लोग को लग सकता है कि भाई ये डील हुआ है पास्ट में जो यूएस के नाक के नीचे हो गया और यूएस को ये बात पता नहीं चला और अभी जाके यूएस और उनके जो अलाइज है वो अपने तरफ से पैनिक कर रहा है। अमंग ऑल द अलाइज जो यूएस के साथ है, एक कंट्री है वो बहुत ज़्यादा वरीड है और वो कंट्री है इसराइल। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें दुनिया में नौ कंट्री है जिन लोगों के पास ये न्यूक्लियर पावर है। For example Russia, US, India, China, France, UK, Pakistan, North Korea और इसराइल। तो इसराइल के पास आज के डेट में क्या क्या वेपन है ये कम्प्लीटली सीक्रेट है। इसराइल कभी ये जो डेटा है ये बाहर किसी के साथ शेयर नहीं करता है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए इसराइल अभी थोड़ा सा डरा हुआ है क्योंकि Iran जो इसराइल के मतलब एकदम चुनिंदा एनिमी है उनके पास अगर ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का जो फॉर्मूला है वो आ गया है या फिर ये न्यूक्लियर बम अवेलेबल हो गया है, तो हो सकता है वो लोग कभी भी इधर यूएस और इसराइल पे अटैक करें। इन द नियर फ्यूचर हम लोग को इसराइल में कुछ चेंजेस देखने को मिल सकता है, जिसमें जो अपोजिशन है और बेंजामिन नेतन्याहू एक साथ मिलके यूनाइटेड होके Iran को अटैक करे। और हमेशा जब इसराइल किसी पे अटैक करता है at that point of time opposition जो है वो अपनी तरफ से क्वेश्चन अराइज करता है, मगर इस बार ये नहीं होगा। इस बार दोनों मिलके Iran पे अटैक करेगा और अगर Iran के पास ये न्यूक्लियर बॉम्ब है तो हो सकता है कि Iran आगे जाके इसका आंसर करे। तो अभी जो सिचुएशन है ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। हो सकता है कि in the near future Iran अपने तरफ से ज़मीन के नीचे ये जो एटम बम है इसको टेस्ट करे और उसके बाद वो घोषित कर दे अपने तरफ से कि भाई हम लोग के पास भी आज के डेट में एटम बम है, तो हम लोग भी एक न्यूक्लियर पावर कहलाएंगे। जो टेंथ कंट्री होने वाला था वो हम लोग ही है। ऑन द अदर साइड अगर ऐसा होता है तो आगे जाके इसराइल अपने तरफ से कुछ भी स्टेप ले सकता है और यूएस अपने तरफ से फिर से एक सेम प्रोसेस स्टार्ट कर देगा, जिसमें वो लोग पहले पीस टॉक करेगा, साथ ही साथ डिफरेंट टाइप ऑफ जो सैंक्शंस है वो जाके डालेगा। और हो सकता है कि इस बार यूएस चाहेगा कि इंडिया भी यूएस के साथ Iran के अगेंस्ट में जाके ये सब में यूएस को गाइड करे या फिर हेल्प करे। तो आगे सिचुएशन क्या होगा ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है टाइम के ऊपर। प्रेजेंटली जो कंडीशन है कि बहुत सारा जो वेस्टर्न कंट्रीज है उन लोग का अंदर में पैनिक चल रहा है रिगार्डिंग Iran, और Iran क्या करेगा ये कम्प्लीटली डिपेंड करता है Iran और साथ ही साथ Iran के जो दोस्त हैं उन लोगों के ऊपर। तो जो भी होगा वैसे ही अपडेट आपको मिलता रहेगा। मैं चैनल में नया नया वीडियोस लाऊंगा जो आप देख के आपका कम्प्लीटली जो जनरल नॉलेज है वो कम्प्लीटली आपका अपडेट कर पाएंगे। ऑन द अदर साइड अगर ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ आप मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A U L में जाइए। Different type of interesting videos आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है उसको अपने लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है उन तक पहुंचता है कि आपको क्या देखना पसंद है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का जो रोजी रोटी वो भी चलता रहता है। और जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ जो बेल आइकन है उसको क्लिक कर दीजिए, क्योंकि उससे क्या होगा वीडियो डिफरेंट टाइम में आ सकते हैं मगर नोटिफिकेशन आपके पास इंस्टेंट पहुंच जाएगा। आज ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।